नमस्कार राला मंडल की चोटी से यानि शिखर से आज बारवा सप्ता है मतलब बारवे किस्त हम आप लोगों के लिए लिकराएं एक नए एक्सपीरियंस के साथ नए लोगों के साथ और नए टीम के साथ मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि आज कई लोग हैं अपर देखे ब नो देस्ट ग्यारा बारा तेरा चाहूंगा कर दोड़ा है तो फिर गाद नहीं बजा देखे जब बरदस्त तैयारियां चलते हैं इनकी एक्सराइज लगाता है चलते हैं आप लोगों को कहा साथ है ये ग्रूप ट्राइकॉन फिटनेस ग्रूप है कितने लोग हैं आप लोगों 40 मेंबर 40 मेंबर के साथ में यहां मुदूद और आप देख रहे हैं कि लगातार यहां पर जो एक्सराइज इनकी जबरदस्त नजर आ रहे थी डिली यहां कितने सब्ता से आ रहे हैं सर अलग अलग और अर्मी के लिए 4 बंधों में सर अलग चल रहा है जबरदस चल रहे थे और नइंगे टी से होता है तीन साल से आर्मी की तैयारी ठीटिस अब होता है क्या वाते हैं और क्या क्या रहता है आप लोगों की एक्सराइज में और ट्रेनिंग के रूप में तो अब बच्चों तयारी करवाते हैं आर्मी की वो ट्री में सेवा करते हैं कहीं कहीं के लिए निकल जाते हैं और एक्सराइज के साथ हमारी मुलाकात हुई है और इन्हों ने जबरदस्ट एक्सराइज अभी की हम लोगों ने देखा भी और आप लोगों को दिखाया भी हमने हैं और नए एक्सपिरियंस के लिए हम लोग अब प्रवींट सावन जी के साथ चलते हैं जो कि रेगुलर मेरे साथ 12 सब्ता है उनका और खुड का जो है वो दो तीन सब्ता पहले से आ रहे हैं मतले इनका लगवक 15 सब्ता हो चुकी है और अभी यह भी ऐसा लग रहा है कि आर्मी की ट्रेनिंग के लिए तैयारियां कर रहे हैं हाला कि यह खुदी वनमेन आर्मी की तरह है प्रवींट जी खड़े हो जाई है कैसा लग रहा है आज का मौसम जड़ा ऊपर यह निगाहें अब बादल साफ है एकदम और यह एह सास करा रहा है कि अब धीरे धीरे जो ह और जैसे जैसे ठंड बढ़ेगी चोटी पर आने का आनन्द और उतना बढ़ता जाएगा दुगना होता जाएगा देख रहे हैं कि यह जो ठंड का मौसम होता है वो हेल्थ के लिए सबसे अच्छा होता और जितने एक्सरसाइज करने वाले हैं कुछ उसमें से ऐसे भी हैं जो सिर्फ ठंड के समय निकलते हैं एक्सरसाइज करते हैं यानि समय के साथ निकलते हैं वो लोगों का अब जो यहां पर आने का सिलसिला लगातार बढ़ता जाएगा कुछ दिनों में जब यहां चोटी पर अच्छी ठंड होगी तब यहां का नजारा देखने लायक होगा मुझे लगठा है कि उत्तर भारत का जो असर है बरबारी का वो आज बखुबी नजर आ रहा है जो ठंड हुआ चल रही है वो खुशगवार करने की इस पूरे मौसम को बादलों की छिटा अलग ही निराली आज देरारी यह खुला आस्मान है और देखने में बहुत खुब साथ सो यह अगान है और आज हम लोग मतलब मेरे साथ से प्रभीन जी का मोबाइल चोट गया है तो मूबाइल की दरब दोड़े हैं आज वैसे देखा जाए तो आम दिनों की संख्या में आम दिनों के तुल्ला में यहीं बात किजाय जैसे हरार आफते हम लोग आते हैं तो उसकी दुल्ना में लोगों की संख्या जरूर थोड़ी कम है परिवार की संख्या थोड़ी कम है लेकिन यहां आर्मी का जो एक का क्माइन कि अधन जरूरीटि वे में पर एक्सराइज कर रही है और यहां पर एक राहन बनाए ऊह fantastic यह इंसे ट्रेिंगे एक्ते बनती है पूरा ग्रूप एक जूट होके एक जैसी एक्सरसाइज को अंजाम दे रहे हैं जो बहुत ही आद्बूर पूरा धना जंगल हम लोग पीछे की तरफ है राला मंडल के शायद मैं पहली वारी आप लोगों को दिखा रहा हूं आला कि आप लोग बुलकुल वा लोगों के लिए आकि बारिश में भी और ठकान होती है तो बानी का स्वार्थ चक सकते हैं आराम से पानी पी सकते हैं वैसे ज्यादाता लोग यहां पर बानी की बॉटल लेके ही ऊपर चड़ते हैं पानी लाना भी ज़रूरी एहमन क्योंकि एक धाई किलोमेटर का लगते हैं और उसमें ज्यादा एंडिरेंस यूज करना वड़ता है तो वह पानी बहुत आवश्यक है क्योंकि इस समय हड्डियों को सबसे ज़्यादा जरूरत होती वह पानी की होती तो इसलिए पानी लेकर ज़रूर आए और डॉक्टर रावत साब से भी जब हमारी बात पानी कितना इंपॉर्टेंट है आप समझ सकते हैं कि पानी की बहुत जरूरत भी लगती है जब आप उपर तक पहुशते हैं तो आपको इतनी प्यास लगती है कि आपके लिए बहुत आवश्यक होती है एक्सराइज का दोर जारी है अगातार हमें आज हम आपको एक नए म मेवान से मुलाकात करवाएंगे जो पिछले तीन सब्ता से हमें नजर आ रहे हैं और अपने फिटनेस को लेके बिल्कुल जागरूख है फिलाल मेरे जानकारी मिली है उसमें यह है कि आपने कुछी सब्ता या कुछी मेनों पहले बाइपास तो फिटनेस को लेके आप बहुत बड़े हैं मैं यह जो प्लेस है बहुत इंज्वाए करता हूं और प्रकृति के सानित्य में आने का जो मौका मिलता है उससे रिफ्रेश हो जाता हूं अच्छा लगता है साथ है पहले बहला सब्ता और आज दीसरा सब्ता कितना अंतर ने आज थोड़ी हलकी सी अगले सब्ता फिर हमारी पोलाकात करते हैं को नय Indonesia करॆाते एक नया एक्सपीरियंस होता है और हर सब्ता एक अलग तरह कर आ नजर आता है जो देखते ही बनता है और मुझे लगता है कि हर शमत आपको प्रीरीद करता है कि आप लालां बंडल आईे स्पस्वरец बार बार करते हैं कि जो सो रहे हैं वह बहुत esta सवंद के साथ लालां मंडल की चोटी से दिया मन शर्मा तीसरीala की सारी की तेरवी किस्त के साथ एक बार फिर आपके साथ हाजिर होंगे तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए नमस्कार